असलाम लेकूम आज हम बनाएंके शामी तो चलिए हम बनाना शुरू करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम एक गरामसाला पॉडर बना के तयार कर लेंगे तो गरामसाला पॉडर के लिए हम लेंगे लॉंग यलाइची, दालचीनी, शाजीरा, जाइफल, जावीत्री तो ये सब चीज़ों को अब हम एक साथ करके इसका पॉडर बना के रख लेंगे तो ये देखिए इसका पॉडर हमने बना लिया है और ये देखिए शामी बनाने के लिए हमने प्रेशर कुकर में 750 ग्राम समटन अड़ कर लिया है और अब हम इसके अंदर आट करेंगे लाल मिर्च पॉडर, हल्दी, नमक, अद्रक्लिसन का पेस्ट तो मिर्च नमक आप अपने टेस्ट के साब से कम या जादा कर सकते गरा मसाला पॉडर तो यह वही गरा मसाला पॉडर है जो हमने वीडियो की स्टार्टिंग में बनाया था थोड़ा सा कुकिंग ऑईल आट कर लेंगे हरा मसाला तो हरा मसाला में हम लेंगे कोटमीर, पुदीना, हरी मिर्च और प्यास चनी की डाल आट कर लेंगे यह धूली हुई चनी की डाल है तो चनी की डाल जितना हो से कि आप कम डालने की कोशिश किजिए अगर जादा डालेंगे तो शामिया अच्छे ने बनते दो गलास पानी आट करेंगे इसके अंदर और इसको प्रेशर कूक होने के लिए रखतेंगे ताकि जो गोश्ट है और डाल है वो अच्छे से गल के नरुम हो जाए तो यह देखिए अब यह गोश्ट और डाल अच्छे से गल गए और इसको अब हम पीस लेंगे पीस लेने के बाद में इसमें थोड़ा सा हरा मसाला आट कर लेंगे हम यानि के कोत्मीर और कुदीना बिल्कुल बारी कटा हुआ और तीन से चार चाय के चमच कुकिंग ओईल आट कर लेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसकी शामी बनाना शुरू करेंगे तो हतेली पे थोड़ा सा कुकिंग ओईल लगाएंगे और पीसा हुआ गोश लेके इस तरह से इसका शेप दे देंगे हम तो सारी शामीया हम ऐसे ही बना के तयार कर लेंगे और अब हम इसको फ्राइ करना शुरू करेंगे तो इसको इस तरह से रखे थोड़ा सा कुकिंग Bodas करेंगे भिलकुल थोड़ा सा यानि के 3-4 टेबिल स्पुन कुकिंग ओईल किजिए और इसको मेडियम हीट पर फ्राइंगे और इसके sides भी चेंज करते जाएंगे हैं अ जिए दूसरी तरफ भी हम इसकी sides चेंज करने के बाद में इसको fry करेंगे ऐसे ही और अब ये शामिया अच्छे से fry हो गए तो अब हम फ्लेम आफ कर लेंगे और इसको डिशाओट कर लेंगे और अगर आपको ये शामी की रेसिपी अच्छे लगती है तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थाइंक्स पर वाचेंग अलाह आफेस